हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ गीता गीतास किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज हम बनाने जा रहे हैं इंस्टेंट कड़ी जो लोग जॉब करते हैं या फिर जिने जो कड़ी बनाने में दिक्कत लगती हैं उनके लिए यह best option है और खाने में भी यह बहुत स्वादिष्ट बहुत ही जल्दी बनके त्यार हो जाती है और खाने में यह बहुत ही स्वादिष्ट है आप इसे जरूर बनाईए तो चलिए शुरू करते हैं तो इंस्टेंट कड़ी बनाने के लिए हमें जिन चीजों की जर चम्मच सर्सो के दाने कारी सर्सो के दाने और साबू जीरा लाल मिर्ची पाउडर एक चुथाई चम्मच और चुटकी भर हींग और चिली फ्लेक्स अगर आप चाहते हैं तो आप डालिए नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो और यहां पे हमने लिया है काला नमक स्व अगर आप चाहें तो खाली जाला नमक भी डाल सकते हो और सफेज नमक भी डाल सकते हो यहां पे मैंने जो दहीं लिया है वह 100 ग्राम है और इसे मैंने मैशर से अच्छे से मैश कर लिया है इस तरीके से और अब हम जो है कड़ाई में तेल डालके इसका तड़का बनाएंगे तो कड़ाई हमने रख दिये और तेल हमने यहाँ पर डाला है दो चम्मच आप प्याज की क्वांटिटी के हिसाब से कम्यागादा भी कर सकते हो तो तेल जो है हमारा काफी गर्म हो गया है इसमें हम डाल देंगे काली सर्षो के दाने तो आधा चम्मच जो है काली सर्षो के दाने मैं यहाँ पर डाल रही हूँ और चुटकी भर हिंग भी मैं यहाँ पर डाल रही हूँ और साबुद जीरा आधा चम्मच और साथ में हम डाल देंगे कड़ी पत्ते, आप चाहे तो चोटे हैं तो साबुत भी डाल सकते हो, नहीं तो इनें काटके भी डाल सकते हो. शमक्त करदूें लें या फिर मैं या फिर लाल साबुत राव को ली गता है और उसे हम ratasんだ करुक्तों और साथ में मैंने यहां पर लिए दो साबुत लाल मिर्च, इसे भी डाल देंगे, दो मिनट भूनेंगे इसे, और इसमें हम डाल देंगे लंबे कटे प्यास, लाइट ब्रोग होने तक हम इने भूनेंगे, यह बहुत ही जबदी बनके त्यार हो जाती है, और इसका जो टेस् बनने में बहुत ही जल्दी कम समय लगता है और अगर आप आफिस जागते हो या फिर आपको जो कड़ी बनाने में दिक्का लगती है तो यह जो है बहुत ही बढ़िया ओप्चन है तो इस तरीके से हां मिने हलका हलका मीटियम फ्रेम पे भूनेंगे और ज्यादा इसे नहीं अपने भूनना हलका सा लाइट ब्राउन होने तक हम इने लगता चलाते होए भूनेंगे तो देखिए प्यास जो है हमारा हलका हलका लाइट ब्राउन होने लग गया है और इसमें हम आप मसाले अड़ कर देंगे तो यहां पे हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर आधा चम्मक मैं यहां पे काला नमक डाल रहे हूँ थोड़े से चिल्ली फ्लेक्स करीबने एक चुथाई से भी कम और लालमिर्ची पाउडर क्योंकि इसमें हमने हरी मिर्च और साबुद lange मिर्च भी ठाली हे तो हमें मिर्ची को धियान से डालना है इससे अच्छी से मिक् तो देखिए जो प्याज है हमारे काफी सॉफ्ट वाचीक है ौर इसमें हम डाले देंगे नमक, वाइट नमक आप पहले भी Professional आप अब छाहें तो खाली वाइट कलर जो नमक है वह भी ढाल सकतों और साथ ही हम डाल देंगे गरम असादा तो एक चुछाहीं से भी कम चमत है हमने यहां पर गरब मसाला इसमें डाल दाएं अच्छे से मिक्स कर देंगे और गयेस पो बन करके इसे हम डाल देंगे अब दही हम ने यहां पर फैट gep लख आ है तो दिखिए जो दही है इसमें हम डाल देंगे मसाना जो हमने कडाई में इस तैयार किया है ते इस बहुत ही मज़ेदार और चटपटी जो कड़ी बन के तयार हुई है बहुत ही स्वादिश्ट होती है आप इसे जरूर बनाएं तो देखिए इस तरीके से मैंने जो सारे प्याज हैं उन्हें इसमें डाल दिया और अच्छे से हम इसे मिक्स कर देंगे बहुत ही बढ़िया कलर इसका आया है और खाने में भी यह बहुत ही स्वादिश्ट और बनने में सिरफ पांच मिनट लगते हैं तो फ्रेंट्स मज़ेदार चटपटी कड़ी बन के तयार है बहुत ही कम समय में बन के तयार हुई है और खाने में यह बहुत स्वादिश्ट हो भी कीजिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ नमस्कार ट्रोच्छ ऑल्रप्ट पर डिलत नमस्कार पर रेसिपी के साथrey वीडियो